हेलो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं question number 14। A film show lasted for three whole two upon three hours. एक फिल्म शो है जो इतने टाइम चला है, जिसमें से कि one whole one upon two means one and half hour जो है वो एडवर्टाइजमेंट पर स्पेंड कर दिया था, मीन्स उसमें लग गया था। What was the actual duration of the film? तो फिल्म की एक्चुअल ड्यूरेशन क्या होगी? फॉर एग्जाम्पल देखो, आप मूवी देखने गए हो, वो 4 आवर्स की थी, ठीक है, टाइम पीरियड, बट उसमें 1 आवर तो एडवर्टाइजमेंट में निकल गया, तो एक्चुअल ड्यूरेशन चली कितनी है, मीन्स एक्चुअल ड्यूरेशन फिल्म की हुई कितनी है, 3 आवर्स। तो मीन्स हमने क्या करा है, माइनस, तो बिल्कुल सेम यहाँ पर करेंगे। तो देखो total duration of the film कितनी है, three whole two upon three hours. इसको हम कन्वर्ट कर लेते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस टू इलेवन, तो क्या आ जाएगा eleven upon three hours. Clear. इसके बाद टाइम स्पेंड ऑन एडवर्टाइजमेंट ये है, या हम लिख सकते हैं लैंग्वेज अगर लिखनी है एडवर्टाइजमेंट ड्यूरेशन। तो कितनी हुई advertisement duration, one whole one upon two hours. इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, टू वन ज़ा टू और one three, three upon two hours. तो एक्चुअल ड्यूरेशन कितनी हुई है हमारी इसमें, actual duration of the film, total time में से हम एडवर्टाइजमेंट वाले टाइम को क्या कर देंगे, माइनस। अब माइनस कैसे करेंगे, 3 और 2 का एलसीएम लेंगे। कोई भी बच्चा ऐसे नहीं करेगा 11 में से 3 माइनस करा और 3 में से 2, वो बिल्कुल रॉन्ग होता है। ओके, जब भी प्लस और माइनस करना है Fractions में हमें, तो क्या करना होता है, डिनोमिनेटर्स का एलसीएम। तो 2 और 3 का एलसीएम लेते हैं, 2 1 कोमा 3, 3 से डिवाइड होगा 1 1, तो एलसीएम कितना आया हमारे पास 6। अब इस 6 को 3 से डिवाइड करेंगे, 2 मल्टीप्लाई बाय 11 माइनस 6 को 2 से डिवाइड करा, 3 मल्टीप्लाई बाय 3, 11 टू ज़ार ट्वेंटी टू, थ्री थ्री ज़ार नाइन अपॉन सिक्स, माइनस करेंगे कितना आएगा हमारे पास थर्टीन अपॉन सिक्स। अब ये हमारा मिक्स्ड में कन्वर्ट हो सकता है, तो इसको मिक्स्ड में कन्वर्ट करते हैं। पहले डिवाइड किया हमने ये, तो जो क्वोशेंट आता है उससे स्टार्ट करते हैं, तो कितना आ जाएगा two whole one upon six hours लिखेंगे। क्लियर, बहुत इजी है। Now start question number 15, क्या है, Of two upon three and five upon nine, ये दोनों हमें Fractions दे रखे हैं। बोल रहे हैं which is greater and by how much, इन दोनों में से कौन सा ग्रेटर होगा और कितना ज़्यादा ग्रेटर होगा। तो जो भी हमारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं उनमें हम क्या करते हैं, हमेशा डिनोमिनेटर सेम करते हैं। ओके, तो क्या लिखेंगे यहाँ पर हम, two upon three and five upon nine. देखो दोनों का एलसीएम कितना आएगा, थ्री और नाइन का हमारे पास three one three three one one, तो एलसीएम कितना आया नाइन। तो दोनों के डिनोमिनेटर में हम नाइन बनाते हैं। कैसे लिखेंगे, देखो यहाँ पर तो ऑलरेडी टू अपॉन थ्री है, तो थ्री की मल्टीप्लाई किससे करूँ, नाइन आए थ्री से, तो जिससे भी डिनोमिनेटर में करेंगे उसी से न्यूमरेटर में। अब यहाँ पर नाइन है तो मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, या आप लिख सकते हो कि वन से कर देते हैं। ओके, मल्टीप्लाई करके लिखते हैं टू थ्री ज़ार six upon nine and five one ज़ार five upon nine one ज़ार नाइन। दोनों में से आप कौन सा ग्रेटर है बताओ, six upon nine left side वाला मीन्स हम क्या बोलेंगे, two upon three is greater than five upon nine. Two upon three greater है फाइव अपॉन नाइन से। पूछ रहे हैं साथ में बाय how much, तो कितना ग्रेटर है स्टूडेंट्स, तो हम क्या करते हैं जो भी ग्रेटर है उसमें से स्मॉलर वाले को क्या कर देंगे माइनस, तो six upon nine minus five upon nine. Solve करते हैं, देखो दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो एलसीएम हमेशा वही आ जाता है और ऊपर वाली डिजिट्स को लिखा ऐसे ही, तो six minus five one upon nine, so this is answer. Okay, now start question number sixteen. क्या गिवन है हमें सिक्सटीन में, the cost of a pen is rupees इतना, हमें पेन की कॉस्ट दे रखी है, तो नोट डाउन करना स्टार्ट करते हैं। Cost of pen is equals to sixteen whole three upon five. Solve करते हैं, सिक्सटीन फाइव ज़ार eighty plus three eighty three upon five. Clear. And that of a pencil is rupees इतना, मीन्स कि उन्होंने हमें कॉस्ट ऑफ पेंसिल भी दे रखी है, तो हम कैसे लिखेंगे, rupees four whole three upon four. इसको कन्वर्ट करते हैं, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस थ्री नाइनटीन, तो कितनी आई cost, nineteen upon four rupees. Clear. अब देखो which costs more and by how much, दोनों में से किसकी कॉस्ट ज़्यादा है और कितनी ज़्यादा है, तो हम क्या करेंगे इनका एलसीएम लेंगे और डिनोमिनेटर को सेम करेंगे। तो दोनों का एलसीएम, दोनों के डिनोमिनेटर में क्या है, फाइव एंड फोर, तो दोनों में देखो कुछ भी कॉमन नहीं है, तो आप डायरेक्ट इनका एलसीएम ट्वेंटी भी लिख सकते हो या आप सोल्व भी कर सकते हो। Two two ज़ार four, five as it is, one as it is, five, Five one ज़ार फाइव, टू टू ज़ार फोर, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी। हमें क्या करना है, अब दोनों के डिनोमिनेटर में ट्वेंटी बनाना है, तो यहाँ पर किससे मल्टीप्लाई कर दूँ, फोर से, तो ऊपर भी किससे होगी, फोर से। कितना आएगा मल्टीप्लाई करके हमारे पास, three hundred thirty two upon five four ज़ार ट्वेंटी। फोर की मल्टीप्लाई किससे करूँ ट्वेंटी बनाने के लिए, फाइव से, तो ऊपर भी किससे होगी, फाइव से, तो कितना आएगा नाइन्टी फाइव अपॉन ट्वेंटी। तो इन दोनों में से कौन सा बड़ा है हमारे पास, ये three three two upon twenty, और ये किसकी कॉस्ट है, पेन की। तो हम क्या बोलेंगे, so pen costs more, pen की कॉस्ट तो ज़्यादा हो गई। साथ में पूछ रहा है एंड बाय हाउ मच, कि कितनी ज़्यादा है, तो क्या लिखेंगे, बाय, दोनों को क्या कर देंगे अब, minus three three two upon twenty minus ninety five upon twenty. इसका एलसीएम लेता है, सेम है बिल्कुल, ट्वेंटी आ जाएगा, तो थ्री हंड्रेड थर्टी टू में से माइनस करेंगे नाइन्टी फाइव, माइनस करके कितना आएगा, two hundred thirty seven upon twenty. अब इसको डिवाइड करेंगे क्योंकि ये हमारा मिक्स्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ट्वेंटी वन ज़ार ट्वेंटी थ्री ऊपर से नोट किया सेवन, तो ट्वेंटी वन ज़ार ट्वेंटी माइनस करेंगे तो कितना आएगा, सेवनटीन। यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे और क्या आ जाएगा, eleven whole seventeen upon twenty. और फ्रेंड्स इसमें क्या था हमारे पास, कॉस्ट, तो कॉस्ट के लिए यहाँ पर यूनिट लिखेंगे रुपीस, और ये लिखना कंपलसरी है, अदरवाइज आप अपना हाफ मार्क लॉस करा दोगे अगर आपने नहीं लिखा तो। ओके, आई होप आपको समझ आया होगा। Please share your queries and feedback in comment section. Thank you.